योग्यता का धक्का देके देश का आगे नहीं ले जा सकत है, पंडित कपिल मिश्रा कह रहे हैं। जातिगत आरक्षण के नाम पे जौन तरीका से हमारे देश में राजनीतिक स्तर पे खेल खेलो जा रहा है वो बेहद दुर्भाग्यपूर्ण और देश के विकास में बाधक है। आवश्यकता है कि हम जातिगत आधार पर नहीं बल्कि गरीबी के आधार पर आरक्षण प्रदान करें। हम इस तरह से योग्यता का धक्का देके देश का आगे नहीं ले जा सकते हैं। उक्त जो उद्गार आज खजुराहो में अंतर्राष्ट्रीय झिझोतिया ब्राह्मण समाज के अंतर्राष्ट्रीय संयोजक पंडित कपिल मिश्रा ने पत्रकार के समक्ष व्यक्त करो है। इसके पूर्व खजुराहो रेलवे स्टेशन में आज पहुंचते ही पंडित दिलीप मिश्रा, अशोक मिश्रा, अंकुर मिश्रा, अनूप पहाड़िया सहित कई लोगों ने उनका फूलमाला पहना के आत्मीय स्वागत करो और पंडित कपिल मिश्रा इन दिनों bundelkhand क्षेत्र के प्रवास पे आए भये हैं, जो आगामी दिनों में bundelkhand को झिझोतिया ब्राह्मण समाज के उत्थान हेतु विभिन्न ग्राम और अंचलन में जाके संपर्क स्थापित करें।
आपका खजुराहो प्रवास किस विषय को लेकर हुआ है?
मैं अंतर्राष्ट्रीय झिझोतिया ब्राह्मण महासंघ के अंतर्राष्ट्रीय संयोजक के नाते bundelkhand प्रवास पर हूँ। मध्य प्रदेश का प्रवास हमारा परसों से शुरू हुआ था, तो bundelkhand में ही झिझोतिया ब्राह्मण है क्योंकि इनका ओरिजिन है। तो अब हम लोग देश देशांतर में जितने भी झिझोतिया ब्राह्मण हैं सब एकत्रित हो रहे हैं और हमें अपने bundelkhand का विकास करना है, इसको लेकर के सारे एकत्रित हो रहे हैं।
आपका ये समाज का संगठन लगभग कहाँ पूरे देश में है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी है?
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर का नाम है।
लगभग कितने देशों में है?
15 देशों में हमारा संगठन आज मूर्त रूप ले चुका है और 8 राज्यों में भारत में मूर्त रूप ले रहा है।
इस क्षेत्र के लिए क्या आप कुछ करने वाले हैं समाज के लिए?
इस क्षेत्र की योजना ये है कि यहाँ से निकल कर के बाहर गए लोग तो यूएस की जीडीपी में अगर हमारे झिझोतिया ब्राह्मणों का योगदान है, हमारे दिल्ली में, मुंबई में, सभी जगह, तो क्यों ना जहाँ यहाँ से निकल करके गए तो अब हमारा है कि हम लोग सब जुट करके और उसके विकास की धारा को सारा एक पुल की तरह काम करें, चैन की तरह काम करें। इसलिए अब bundelkhand के लिए हम लोग सब सोच रहे हैं।
जिस तरह से राजनीति में या सरकारी व्यवस्थाओं में ब्राह्मण समाज की जो भूमिका है बड़ी नगण्य रखी गई है, उसके लिए क्या आपके समाज के द्वारा कुछ किया जा सकता है आने वाले समय में?
देखिए, ये विषय भोपाल में भी उठा था, इंदौर में भी उठा था। आरक्षण जैसे विषय पे ब्राह्मण समाज को पीछे धकेल दिया। अपने मंदिरों की व्यवस्था सरकार के पास है, मठ मंदिरों में उनका अधिकार रहा नहीं, उनने कर्म कांड के प्रति प्रेरित नहीं रहे। आज़ादी के बाद ना कोई ऐसी व्यवस्था है, धारा 25 रोकती है कि कर्म कांड के लिए प्रवृत्त हो तो कर्म कांड से भी च्युत हो गए, तो दोनों तरफ से गए, तो दोनों तरफ से गए। तो आज की स्थिति में जिस प्रकार से ब्राह्मण ब्राह्मण टारगेट किया जा रहा है वैसा था नहीं ना है। तो ये राजनीति ने जो किया है, आप ऐसा नहीं कर सकते एक को छीन करके दूसरे को दे दो, तो फिर असम जिसको आप कहते हैं कि विषमता दूर करनी, विषमता तो आप पैदा कर रहे हैं। तो इसलिए ये अगर आधार पे आरक्षण के आधार को देना ही है तो जातिगत आधार नहीं होना चाहिए। जाति को आप करके जातिगत समझ खत्म नहीं कर सकते। आपने खुद 4 जातियां बना दी, चार जातियां आप मान लीजिए, अगर वर्ण व्यवस्था को तो आपने कह दिया सवर्ण, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी। ये ओबीसी तो इतना बड़ा घपला है कि आप तो आश्चर्य करोगे, उसमें तो जातियों का समुच्चय है, जाने क्या घुसा दिया। तो ये नहीं होना चाहिए, राजनीति गलत है और इससे सामाजिक विद्वेष पैदा हो रहा है। छोटे छोटे बच्चे कह रहे हैं कि हमको अवसर नहीं मिल रहा। योग्यता को आप धक्का दे करके देश को पीछे आगे नहीं ले जा सकते, ये हमारा मूल उद्देश्य है।
Bundelkhand राज्य बनाने के लिए कोई।
तो जब खास खबर थी Bundelkhand ट्रिपल के संवाददाता राजीव शुक्ला की। तो ऐसे ही खास खबरें जानने के लिए बने रहे सिर्फ Bundelkhand ट्रिपल पे शिवांगी तिवारी के साथ। जय राम जी की जय Bundelkhand.